Hello everyone, most welcome all of you in BiologyTOPTECH channel. तो एवरीवन टुडे हम लोग डिस्कस करेंगे UP POLYTECHNIC DPHARMA ENTRANCE EXAM 2023 के chemistry question paper के बारे में। तो यानी कि हम लोग जो है प्रीवियस ईयर 2023 में जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था डी फार्मा का, उसके क्वेश्चन पेपर को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे जो है chemistry सेक्शन से जो है पहला क्वेश्चन पूछा गया था, आकार के आधार पर आयनिक नाभिक का क्रम क्या है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है I plus lesser than I lesser than I negative, second है I plus lesser than I negative lesser than I, third option है I negative lesser than I plus lesser than I, and last option है I lesser than I negative lesser than I plus. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जो आकार के आधार पर आयनिक नाभिक का क्रम यहाँ पे जो होगा वह जो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला होगा, I plus iodine plus lesser than iodine lesser than I iodine negative. तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the valency of nitrogen in N two O five is. N two O five में जो यहाँ पे दिया गया है एन टू ओ फाइव में नाइट्रोजन की वैधता वैलेंसी क्या है। फर्स्ट ऑप्शन है टू, सेकेंड है फोर, थर्ड ऑप्शन है थ्री एंड लास्ट ऑप्शन है फाइव। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला फाइव। अगला प्रश्न है, एक गैस का सूत्र सीओ का होल एन होता है, यदि इसका वाष्प घनत्व छप्पन है तो एन का मान क्या होगा। पहला ऑप्शन है टू, सेकेंड है थ्री, थर्ड ऑप्शन है फोर एंड लास्ट ऑप्शन है फाइव। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला फोर। अगला प्रश्न है, थर्मोप्लास्टिक का एक उदाहरण क्या है। फर्स्ट ऑप्शन है पॉलीइथाइलिन, सेकेंड है बेकेलाइट, थर्ड ऑप्शन है सिलिकॉन एंड लास्ट ऑप्शन है मेलामाइन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला पॉलीइथाइलिन जो है वही थर्मोप्लास्टिक का एक उदाहरण है। तो पॉलीइथाइलिन जो थर्मोप्लास्टिक के और एग्जाम्पल होंगे वह acrylic, acrylic, polystyrene, polystyrene, nylon, Teflon, nylon, Teflon, polystyrene, acrylic and polyester, polyester इत्यादि जो है थर्मोप्लास्टिक के एग्जाम्पल जो है यहाँ पे।
अगला प्रश्न है, एम्फोटेरिक अणुओं में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? फर्स्ट ऑप्शन है एसिटिक एसिड, सेकेंड है मैलिक एसिड, थर्ड है चीनी एंड लास्ट ऑप्शन है जल। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला वाटर। वाटर जो है वही एम्फोटेरिक अणुओं में जो है शामिल है। तो एम्फोटेरिक अणु जो ऐसे मॉलिक्यूल होते हैं जो कि डोनेट और एक्सेप्ट और एच प्लस। एम्फोटेरिक ऐसे मॉलिक्यूल ऐसे लोरी एंड ब्रॉन्स्टेड, तो सबसे पहले जान लेते हैं जो लोरी, लोरी एंड ब्रॉन्स्टेड आप लोगों ने पढ़ा होगा, ब्रॉन्स्टेड नामक दो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने मतलब थ्योरी दिया कि ऐसे मॉलिक्यूल जो कि डोनेट, मॉलिक्यूल जो कि डोनेट और एक्सेप्ट करते हैं एच प्लस प्रोटॉन आयन को, वही जो है एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल कहलाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है करेक्ट ऑप्शन रहेगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल लोरी और ब्रॉन्स्टेड के अकॉर्डिंग ऐसे मॉलिक्यूल जो कि एच प्लस प्रोटॉन आयन को डोनेट और एक्सेप्ट करते हैं वही जो एम्फोटेरिक मॉलिक्यूल कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, तांबा और जस्ता के मिश्र धातु के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे बताना है कि तांबा और जस्ता जो है वह किसका मिश्र धातु होते हैं, मतलब इन दोनों का कॉम्बिनेशन से जो है कौन सा एक प्रोड्यूस होता है वो और वही बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है पीतल, सेकेंड ऑप्शन है कांस, थर्ड ऑप्शन है ड्यूराल्यूमिन एंड लास्ट ऑप्शन है निक्रोम। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला है ब्रास, जो पीतल है, पीतल जो ब्रास है वही जो है कॉपर एंड जिंक का जो है एलो होता है। अगला प्रश्न है, रसायन विज्ञान की किस शाखा ने पदार्थ को अलग करने, कामा पहचानने और मात्रा का मापन करने के लिए इस्तेमाल होने वाले यंत्र और विधियों का अध्ययन किया और उन्हें उपयोग किया है? फर्स्ट ऑप्शन है इनऑर्गेनिक रसायन विज्ञान, सेकेंड है विश्लेषणात्मक रसायन विज्ञान, थर्ड ऑप्शन है ग्रेविमेट्री एंड लास्ट ऑप्शन है कैलोरीमेट्री। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला विश्लेषणात्मक रसायन या एनालिटिकल केमिस्ट्री, ऑप्शन बी जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, तीस मिनट में एक प्रथम कोटि की अपक्रिया पचास परसेंट पूरी होती है, अपक्रिया का सत्तासी दशमलव पाँच प्रतिशत पूरा होने में कितना समय लगेगा? तो यहाँ पे first option thirty minute, second है sixty minute, third option ninety minute and last option है एक सौ बीस मिनट। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला नब्बे मिनट। तो नब्बे मिनट कैसे हो रहा है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। तो तीस मिनट में एक प्रथम कोटि की क्रिया जो है पचास परसेंट पूरी होती है, मतलब कि हाफ पूरी हो रही है। तो यहाँ पे हो जाएगा हेंस जो प्रथम कोटि की अपक्रिया के अकॉर्डिंग जो यहाँ पे हो जाएगा फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के according T one by two equal to हो जाएगा थर्टी thirty minutes. अतः यहाँ पे जो उसका जो आधा रिएक्शन पूरा पूरा यहाँ पे फिफ्टी परसेंट जो आधा पूरा हो रहा है थर्टी मिनट में हो रहा है। तो यहाँ पे हो जाएगा टी इक्वल टू टू तीस पचास परसेंट, मतलब कि आधा जो है तीस मिनट में हो रहा है, तो टू मल्टीप्लाई थ्री कर देंगे इक्वल टू आ जाएगा सिक्सटी मिनट। तीस दूना साठ हो जाएगा यहाँ पे, जब आ जाएगा साठ तो हेंस यहाँ पे अब जो है eighty seven point five percent पूरा होने में यहाँ पे पूछा कि सत्तासी दशमलव पाँच प्रतिशत पूरा होने में कितना समय लगेगा। तो यहाँ पे जो हो जाएगा T one by two equal to जो यहाँ पे पूरा हुआ है इसका थर्टी मिनट्स में, देन हो जाएगा यहाँ पे T equal to two multiply three into sixty, then eighty seven point five percent पूर्ण होने में कितना समय लगेगा ये पूछा है। तो यहाँ जो सत्तासी दशमलव पाँच परसेंट जो है ये इतना दूना, मतलब यहाँ पे जो है दुगना हो गया है, मतलब फिफ्टी परसेंट पूर्ण हो रहा है तीस मिनट में, तो इसका जो दुगना पूर्ण होगा वह जो है साठ मिनट में। तो इसका और जो यहाँ पे थर्ड, अब यहाँ पे थर्ड हो जाएगा कि सत्तासी दशमलव पाँच प्रतिशत कितने समय में पूरा हो रहा है, तो इसका जो हो जाएगा थ्री हाफ, इसका थ्री हाफ जो पूरा होगा यहाँ पे थ्री हाफ हो जाएगा T equal to three multiply thirty, तो यहाँ पे जब आ जाएगा नाइन्टी, तो तीस का मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी से तो यहाँ पे नाइन्टी आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा नब्बे मिनट। अगला प्रश्न है, उत्पादक गैस को निम्नलिखित में से किस मिश्रण के रूप में परिभाषित किया जाता है? तो प्रोड्यूसर गैस जो है उसे किसके जो है मिक्सचर के रूप में जो है परिभाषित डिफाइंड जो है किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन, सेकेंड है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, थर्ड है कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन, एंड लास्ट है कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे जो है हम लोग का ऑप्शन नंबर दोनों सही है, बी एंड सी। यहाँ पे जो बी और सी वाला ऑप्शन है दोनों सही है, बट यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया जिसमें बोले बोला हो कि बोथ बी एंड सी, ऐसे करके कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया है। बट यहाँ पे जो दोनों ऑप्शन सही बी एंड सी, जो प्रोड्यूसर गैस है जो वह C O plus H two and C O plus N two, इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। तो कुल मिलाकर यह जो प्रोड्यूसर गैस है वह C O plus H two plus N two का जो है कॉम्बिनेशन होता है। तो जिस ऑप्शन में carbon monoxide, hydrogen and nitrogen दिया रहेगा और ये वाला ऑप्शन सही रहेगा। बट यहाँ पे जो है बी एंड सी दोनों ऑप्शन सही है, पर यहाँ पे कोई ऐसा ऑप्शन नहीं दिया सी करके जिसमें बोथ बी कामा सी करके दिया हो। अगला प्रश्न हो जाएगा, निम्नलिखित में से किस बहुविधि के संश्लेषण में नियमित अंतराल पर छोटे छोटे मॉलिक्यूल का हानि होना आवश्यक होता है? फर्स्ट ऑप्शन है पॉलीथीन, सेकेंड है नायलॉन सिक्स सिक्स, थर्ड है ब्यूना एन एंड लास्ट ऑप्शन है ब्यूना एस। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला नायलॉन सिक्स सिक्स।
अगला प्रश्न है, एंजाइम के बाइंडिंग साइट से एक सबस्ट्रेट को रोकने वाले दवाएँ डैश के रूप में जानी जाती है। तो एंजाइम के बॉन्डिंग साइट पर जो है एक सबस्ट्रेट को जो है बंधने से रोकने वाली जो ड्रग्स हैं उन्हें किसके रूप में जाना जाता है बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है संदेशक, सेकंड है जहर, थर्ड ऑप्शन है अवरोधक एंड लास्ट ऑप्शन है प्राप्तकर्ता। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, उसे जो है अवरोधक या इनहिबिटर, इनहिबिटर्स के रूप में जो है जाना जाता है। अगला प्रश्न है, समन्वय यौगिकों के कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के बारे में निम्नलिखित कथन में से कौन सा गलत है? फर्स्ट ऑप्शन है क्रिस्टल फील्ड थ्योरी, सेकंड है वेस्पर थ्योरी, थर्ड है valence bond theory and last option है आणविक कक्षक सिद्धांत थ्योरी। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, वेस्पर थ्योरी। अगला प्रश्न है, सादे सिंपल टाइट्रेशन का उपयोग करके पानी की कठोरता निर्धारित करने के लिए कौन सी पदार्थ प्रयोग किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है मैग्नीशियम इडिटा, सेकेंड है आयरन इट्टा, थर्ड है सोडियम इडिटा एंड लास्ट है कोबाल्ट इट्टा। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी सी वाला। यहाँ पे जो पूछा है कि कौन सी पदार्थ का उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पे जो di sodium ethylene di amine tetra acetic acid का जो है उपयोग यहाँ पे किया जाता है। Di sodium ethylene di amine tetra acetic acid जो यहाँ पे इडिटा लिखा है, इसका पूरा नाम होता है ethylene diamine tetra acetic acid. तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है करेक्ट ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जैविक रूप से महत्वपूर्ण समन्वय अणु में मैग्नीशियम का प्रयोग होता है? फर्स्ट ऑप्शन है विटामिन बी ट्वेल्व, सेकेंड है हीमोग्लोबिन, थर्ड है क्लोरोफिल एंड लास्ट ऑप्शन है कार्बोक्सी पेप्टिडेज ए। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, क्लोरोफिल में जो है महत्वपूर्ण समन्वय अणु जो है मैग्नीशियम का उपयोग होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रतिक्रियाओं में से किस प्रतिक्रिया से कीटोन पैदा हो सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है प्राथमिक एल्कोहल का ऑक्सीकरण, सेकेंड है सेकेंडरी एल्कोहल का ऑक्सीकरण, थर्ड है तृतीयक एल्कोहल का डिहाइड्रोजनीकरण एंड लास्ट ऑप्शन है प्राथमिक एल्कोहल का डिहाइड्रोजनीकरण। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑक्सीडेशन ऑफ जो यहाँ पे दिया है सेकेंडरी एल्कोहल का ऑक्सीडेशन, यही वाला ऑप्शन करेक्ट है हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, ऑक्सीडेशन ऑफ सेकेंडरी एल्कोहल। अगला प्रश्न है, द्वितीयक एल्कोहल के ऑक्सीकरण से निम्न में कौन सा उत्पाद बनता है? जो सेकेंडरी एल्कोहल है उसके ऑक्सीडेशन के द्वारा कौन सा प्रोडक्ट बनता है? फर्स्ट ऑप्शन ईथर, सेकेंड है एल्डिहाइड, थर्ड ऑप्शन है कीटोन एंड लास्ट ऑप्शन है एमीन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, कीटोन मॉलिक्यूल जो यहाँ पे प्रोड्यूस होता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित यौगिकों में से किसमें एक एरिल कार्बन पाया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है इथेनॉल, सेकेंड है फिनॉल, थर्ड ऑप्शन है vinyl alcohol and last option है बेंजीन अल्कोहल। तो करेक्ट ऑप्शन है हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला फिनॉल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अल्कोहल में से कौन सी बहुआयामी नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है प्रोपिलीन ग्लाइकॉल, सेकेंड है एथिलीन ग्लाइकॉल, थर्ड है साइक्लोहेक्सेनॉल एंड लास्ट ऑप्शन है बेंजीन वन टू डायोल। तो करेक्ट ऑप्शन है हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला साइक्लोहेक्सानॉल। अगला प्रश्न है, डाइसैकराइड किसी दो मोनोसैकराइड के बंधित होने पर बनती है, जबकि वह दोनों विकर्षी बंधन डैश के द्वारा एक साथ जुड़ते हैं। तो वह दोनों जो है किस विकर्षी बंधन के द्वारा जुड़ते हैं उसी बॉन्ड का नाम बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है ग्लाइकोसाइडिक, सेकेंड है पेप्टाइड, थर्ड ऑप्शन है आयनिक एंड लास्ट ऑप्शन है फास्फोडाइएस्टर। तो करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जो यहाँ पे दोनों विकर्षी बंधन जो है glycosidic alpha comma beta glycosidic बंधन के द्वारा जो है एक दूसरे से जुड़ते हैं। ऑप्शन फर्स्ट जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक एमीन को एमाइनो एसिड से कैसा बनाया, कैसे बनाया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का योग, सेकंड है अमोनिया का निकलना, थर्ड है अमोनिया का योग एंड लास्ट ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड का निकलना। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करके एक एमीन से एक एमीन को जो है एमाइनो एसिड से बनाया जा सकता है। अगला प्रश्न है, डैश सभी पदार्थ के सांद्रण के सभी चरणों में राउल्ट का कानून जो है नियम जो है पालन करता है। तो ऐसा कौन सा सॉल्यूशन है जो कि सभी पदार्थ के सांद्रण के सभी चरणों में राउल्ट के नियम का पालन करता है? फर्स्ट ऑप्शन है आदर्श सॉल्यूशन, सेकेंड है गैर आदर्श सॉल्यूशन, थर्ड है वास्तविक सॉल्यूशन एंड लास्ट ऑप्शन है कोई नहीं दिया गया है। फर्स्ट तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला आदर्श, जो आइडियल सॉल्यूशन होता है वही ऐसा सॉल्यूशन जो कि सभी पदार्थ के सांद्रण के सभी चरणों में राउल्ट का, राउल्ट के कानून का या राउल्ट के नियम का जो है पालन करता है। अगला प्रश्न है, नाइट्रोजन में कैम्फर का एक उदाहरण क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है गैस में ठोस सॉल्यूशन, सेकेंड है गैस में गैस सॉल्यूशन, थर्ड है ठोस में तरल सॉल्यूशन एंड लास्ट ऑप्शन है तरल में गैस सॉल्यूशन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे हम लोग का ठोस में जो है गैस का सॉल्यूशन जो यहाँ पे दिया है सॉलिड इन गैस, यहाँ पे जो हो जाएगा सॉलिड इन, जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है गैस में ठोस, जो गैस में ठोस का सॉल्यूशन सॉलिड इन गैस जो है वही जो है गैस में कैम्फर का एक उदाहरण है, नाइट्रोजन गैस में कैम्फर का एक उदाहरण है। ऑप्शन फर्स्ट जो है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सॉलिड इन गैस।
अगला प्रश्न है, निकेल पर निकेल का परमाणु संख्या अट्ठाईस है तो निकेल के लिए सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का चयन कीजिए। फर्स्ट ऑप्शन है one S two two S two two P four, three S two three P eight three D ten. Second है one S two two S two two P six three S two three P six four S two three D eight. Third है one S two two S two two P four three S two three P six four S two. Last है one S two two S two three S two three P eight three D ten. तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी वाला one S two two S two two P six three S two three P six four S two three D ten. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज चांदी निकालने के लिए प्रयोग किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है कैलामाइन, सेकेंड है सिनेबार, थर्ड ऑप्शन है अर्जेंटाइट एंड लास्ट ऑप्शन है मैलाकाइट। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला argentite. Next and last question है, एक कैथोड और एक एनोड विद्युत रासायनिक कक्ष के सबसे सामान्य घटक हैं। कैथोड के बारे में निम्नलिखित कथन में से कौन सा कथन सही है या फिर सही कथन कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है कैथोड पर ऑक्सीकरण होता है, सेकंड है इलेक्ट्रॉन कैथोड में आते हैं, थर्ड है आमतौर पर एक नकारात्मक चिन्ह द्वारा दर्शाया जाता है एंड लास्ट है इसमें आमतौर पर इंसुलेटिंग सामग्री का निर्माण होता है। तो करेक्ट ऑप्शन है हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, इलेक्ट्रॉन कैथोड में आते हैं। तो डियर स्टूडेंट, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel BiologyTOPTECH। जुड़े रहिए हमारे चैनल BiologyTOPTECH के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next update and next question paper के साथ।